हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि hsg test क्या होता है, hsg test आपको कब करवाने के लिए सलाह दी जाती है, इस टेस्ट में कितना टाइम लगता है, ये टेस्ट पीरियड के कौन से दिन करवाना रहता है और इस टेस्ट की कॉस्ट कितनी आती है, और ये टेस्ट हमें नॉर्मल पोजीशन में करवाना है फिर एनेस्थेसिया लेकर के करवाना है। इन सभी टॉपिक के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखें। तो आइए हम बात करते हैं कि hsg test होता क्या है। तो ये एक टेस्ट होता है जो कि हमारी जो बच्चादानी है उसको और फैलोपियन ट्यूब को एग्जामिन करने के लिए हम लोग करवाते हैं कि मान लो अगर कोई महिला काफी लंबे समय से गर्भधारण करने की कोशिश कर रही है और वो गर्भवती नहीं हो पा रही, या फिर आप लोग डॉक्टर से ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं, फोलिकुलर मॉनिटरिंग भी हो रही है, ओवुलेशन भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा, फिर भी आप प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है, तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर आपको hsg test रिकमेंड करते हैं। फिर डॉक्टर ये बोलते हैं कि चलिए अब हम आपका ट्यूब की जांच करवाते हैं, कहीं ट्यूब ब्लॉक तो नहीं है आपकी, और हम कैसे पता करें कि ट्यूब ब्लॉक है या ओपन है। तो ये hsg test के द्वारा हम पता लगा सकते हैं कि आपकी ट्यूब ब्लॉक है या फिर ओपन है। तो मान लो अगर आपकी ट्यूब ब्लॉक है तो नॉर्मल सी बात है कि हम प्रेग्नेंट तो हो ही नहीं पाएंगे, है ना। तो ये इनफर्टिलिटी की जांच के लिए हम लोग hsg test रिकमेंड करते हैं। अब हम बात करें कि hsg test पीरियड के कौन से दिन करवाना रहता है। तो जनरली ये जो hsg test है पीरियड के छठे दिन से लेकर के दसवें दिन के बीच में करवाना रहता है, क्योंकि पीरियड के दौरान हम नहीं कर सकते, क्योंकि जब ब्लीडिंग नीचे की तरफ आती है और अगर हम नीचे से डाई डालेंगे तो फिर उसके कारण वो डाई ऊपर नहीं जा पाएगी और फिर उसमें बिना वजह ही ब्लॉकेज हमें दिख सकते हैं। तो हम ये टेस्ट पीरियड स्टॉप होने के बाद ही करते हैं। अगर मान लो आपके पीरियड तीन दिन में बंद हो गए तो आप पांचवें दिन भी करवा सकते हैं, छठे दिन भी करवा सकते हैं। टोटल मिला के पीरियड के पांचवें दिन से लेकर के दसवें दिन के बीच में हम ये टेस्ट कर सकते हैं। इस टेस्ट को करने में कितना समय लगता है, तो आप इस टेस्ट को ये समझ सकते हैं कि पंद्रह से पंद्रह मिनट से लेकर के आधा घंटा लग सकता है। अब हम बात करें कि जो hsg test होता है वो किया कैसे जाता है। तो पेशेंट को हॉस्पिटल बुलाया जाता है, प्रोसीजर करने से आधा घंटा या एक घंटे पहले आपको पेन किलर इंजेक्शन दिया जाता है, अगर आप नॉर्मल वे में करवा रहे हैं विदाउट एनेस्थेसिया तो।
फिर पेशेंट को एक्सरे रूम में लेटा दिया जाता है या डॉक्टर को जहां भी करना है, जहां उनकी फैसिलिटी है उनके चैम्बर में, वहां पेशेंट को लेटा दिया जाता है लिथोटॉमी पोजीशन यानी कि पैरों को फोल्ड करके। जो HSG जांच के लिए ट्यूब आती है उसको सर्विक्स के थ्रू यानी कि वेजाइना को डायलेट करके बच्चादानी का मुंह पकड़ के और सर्विक्स से होते हुए बच्चादानी के मुंह से उस पाइप को अंदर डाला जाता है, जो कि पतली सी पाइप आती है, उसको इंसर्ट किया जाता है और फिर इंजेक्शन के द्वारा उसमें जो दवाई रहती है यानी कि डाई, उसको यूट्रस के अंदर पहुंचाया जाता है, जैसे कि उसको पुश किया जाता है, जैसे इंजेक्शन कैसे लगाते वैसे। तो वो डाई हमारे यूट्रस में फैलती है सबसे पहले, उसके बाद दोनों फेलोपियन ट्यूब की तरफ जाती है। अगर मान लो ये जो डाई है यूट्रस में पूरी में फैल गई, दोनों ट्यूब में चली गई और ट्यूब से नीचे की तरफ गिरने लगी पेट वाली कैविटी में या एब्डोमिनल कैविटी में, कहीं भी कोई भी रुकावट नहीं है उसमें, पूरी फिल्म अच्छे से आ रही है। डाई डाल के और फिर उसका एक्सरा लिया जाता है या उसका फोटो खींचा जाता है। फिर उसमें देखा जाता है कि कहीं इसमें डाई कहाँ तक जा रही है, अगर आपकी फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक है तो कहाँ है, फेलोपियन ट्यूब का जो मुंह रहता है जो यूट्रस से कनेक्ट रहता है वहां पे है या बीच में है या फिर एंड पे है, कहाँ पे है ये भी हम पता लगा सकते हैं। और जो हमारी बच्चादानी की जो पोजीशन है, जो शेप है, कहीं उसमें उसकी बनावट में कोई खराबी तो नहीं है, उसका भी पता लगाया जा सकता है। यूट्रस में कोई फाइब्रॉइड तो नहीं है जो हमें अल्ट्रासाउंड में नहीं दिखाई दे रहे थे, या फिर आपके यूट्रस में प्रोलेप तो नहीं है जो कि हमें अल्ट्रासाउंड में समझ में नहीं आ रहा था, यूट्रस में कोई और खराबी तो नहीं है, यूट्रस सेपरेट तो नहीं है। इस तरह के बहुत सारी चीजें हमें HSG test से पता लगती है, क्योंकि जहां भी यूट्रस में, फेलोपियन ट्यूब में अगर कहीं कोई रुकावट है, बनावट में खराबी है, तो फिर वो डाई वहीं पे रुक जाती है, या जो फोटो आता है उसमें हमें समझ में आता है कि आपकी बच्चादानी में या आपके फेलोपियन ट्यूब में ये खराबी है। अगर आपकी जो ट्यूब है वो ब्लॉक नहीं है तो जो हमारी डाई है वो फेलोपियन ट्यूब से होती हुई ओवरी के पास में जाके एब्डोमिनल कैविटी में जाकर के गिरने लग जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपकी जो पानी की टंकी है, अगर उसमें कोई रुकावट नहीं है तो पानी की टंकी भरने के बाद में वो बाहर की तरफ निकलने लग जाता है उसके मुंह से। अगर रुकावट है तो पानी जाएगा ही नहीं, है ना, टंकी भरेगी ही नहीं आपकी, या फिर आधी भर के बंद हो जाएगी। और अगर आपको रुकावट है, फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक है, तो फिर क्या होता है, वो डाई वहीं के वहीं रुक जाती है, वो आगे नहीं बढ़ती। पर अगर बिल्कुल माइनर सा ब्लॉकेज है तो फिर वो उसको हटा करके, जैसे कि रुई के फोए जैसे, या अगर ऐसा कोई ब्लॉकेज है उसमें, तो फिर वो डाई जो जाती है प्रेशर से वो उस ब्लॉकेज को खोल देती है।
तो इस तरह से हमारा जो hsg test है वो किया जाता है। इसके लिए आपको एडमिट रहने की जरूरत नहीं रहती है, डे प्रोसीजर रहती है, सुबह आए आप, शाम को चार पाँच बजे तक आप डिस्चार्ज हो जाते हैं। अब हम बात करें कि hsg test में कितना पेन होता है, तो देखिए हर पेशेंट की बॉडी अलग-अलग रहती है, इसलिए hsg test में किसी को ज्यादा पेन हो सकता है, किसी को नॉर्मल ही पेन होता है जितना हम सहन कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात करें, बहुत सारी महिलाएं पूछती है कि मैडम हमें जो hsg test है सुन करके कराना चाहिए या बिना सुन के करवाना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि ये आपकी चॉइस रहती है, डॉक्टर आपसे पूछते हैं कि आपको सुन करवाना है या बिना सुन में आपको करवाना है। तो बिना सुन में भी अगर आप करवाते तो बहुत ज्यादा पेन नहीं होता है, बट सभी पेशेंट की बॉडी अलग-अलग रहती है। तो कई सारी महिलाएं बोलते हैं मैडम बहुत ज्यादा दर्द हुआ, कई सारी बोलते कि कोई ज्यादा पेन नहीं हुआ, नॉर्मल सहन करने लायक था। बट अगर आप काफी नाजुक है तो आप सुन करके करवाए, एनेस्थेसिया लेकर के आपको hsg test कराना चाहिए। तो उसमें हमें एक फायदा और रहता है कि मान लो जैसे डाई अंदर जाती है, आप सुन में करवा रहे तो आपको पता ही नहीं लगेगा, आपकी बॉडी बिल्कुल रिलैक्स रहेगी। पर जो महिलाएं बिना एनेस्थेसिया के करवाती है उन महिलाओं के साथ क्या होता है कि हम इधर से डाई पुश कर रहे हैं और महिला उधर से प्रेशर लगा रही है, तो कई बार वो बचाव के कारण भी इतना प्रेशर लग जाता है कि वो डाई ऊपर की तरफ नहीं जा पाती है या कई बार फेलोपियन ट्यूब तक वो पुश ही नहीं हो पाती है। तो इसके कारण भी बिना फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक होने के बावजूद भी महिलाओं की ट्यूब ब्लॉक उसमें दिखाई देती है, क्योंकि मान लो अगर हमसे कोई लड़ने आ रहा है तो हम अपना बचाव तो करेंगे, है ना। तो ऐसे हमारी बॉडी रहती है कि अगर यूट्रस के अंदर कुछ जा रहा है तो यूट्रस उधर से प्रेशर लगाएगी कि मेरी तरफ मत आओ। तो वो एक बचाव के तौर पे कई बार महिलाओं को और डाई ऊपर तक नहीं जा पाती है, महिला काफी प्रेशर लगाती है दर्द के कारण, इसलिए ट्यूब कई बार ब्लॉक आती है, जबकि कई सारी महिलाओं की ट्यूब ब्लॉक नहीं होती। ऐसा कभी-कभी हो जाता है, हर केस में नहीं होता है। तो आप चाहे तो सुन करके करवाए, उसमें ज्यादा बेस्ट रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अब हम बात करें कि क्या hsg test कराने के बाद हम प्रेग्नेंट होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, तो जी बिल्कुल, कई बार एक बार hsg test हुआ और उसमें आया कि भाई आपका ब्लॉकेज नहीं है और उसके अगले महीने ही आप गर्भधारण कर सकते हैं। तो उसका रीजन ये रहता है कि hsg करने से पहले आपकी जो फेलोपियन ट्यूब में हल्का सा ब्लॉकेज था, जैसे रुई के फोए जैसा, hsg test किया हमने, जो वो डाई प्रेशर से गई बच्चेदानी के अंदर, ऐसे करके वो प्रेशर से जाती है, तो क्या होता है कि जिसे हल्का फुल्का जो ब्लॉकेज रहता है वो उस डाई की वजह से वो साफ हो जाता है या वो ठीक हो जाता है, तो फिर हमारा एग स्पर्म मिल पाता है और हम जल्दी प्रेग्नेंट हो जाते हैं। कई सारे ऐसे केसेस होते हैं कि मैडम hsg test पहले तो हम प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे थे, जैसे हमारा hsg test हुआ उसके अगले ही महीने हम तो प्रेग्नेंट हो गए, तो पता नहीं ऐसा क्या कमाल हुआ है, है ना। तो कई बार ये फायदा रहता है कि hsg test करने के बाद में हम जल्दी प्रेग्नेंट हो पाते हैं या प्रेगनेंसी का चांस ज्यादा हो जाता है। इसके बाद में हम बात करें कि hsg test की कॉस्ट क्या होती है, कितने रुपए में हो जाता है। तो देखिए ये सभी हॉस्पिटल के चार्जेस डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, फिर भी आपके 2000 से लेके 5000 के बीच में ये टेस्ट हो सकता है। कोई डॉक्टर 2000, 2500, 3000, 3500 ऐसे लेते हैं, तो मोटा मोटा आप एवरेज एंड कॉस्ट 5000 तक इसकी मान सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि hsg test के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें और ऐसी ही वीडियो आगे देखने के लिए आप मुझसे कनेक्ट जरूर रहे। धन्यवाद।